आपने जो अभी प्रवर्तकों के कार्यों के बारे में जाना है, ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके प्रश्न पत्र में पूछा जाता है अक्सर। तो बच्चों इसे तैयार कर लीजिएगा और इसे अच्छी तरीके से जानने और समझने के बाद आइए अब हम आगे बढ़ते हैं इसके दूसरे चरण की ओर, जिसे हम कहते हैं समामेलन अथवा रजिस्ट्रेशन, इनकॉर्पोरेशन और रजिस्ट्रेशन। देखिए बच्चों, यहाँ पे समामेलन हिंदी शब्द है और रजिस्ट्रेशन इंग्लिश शब्द है, तो मैं हो सकता है कि बार-बार रजिस्ट्रेशन बोलूं, आप ध्यान में रखिए कि मैं समामेलन की बात कर रही हूँ। वैसे मैं अपनी तरफ से कोशिश करूँगी कि समामेलन का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करूँ। अब समामेलन और रजिस्ट्रेशन की जब बात आती है तो किसी भी कंपनी का रजिस्ट्रेशन कैसे होता है, उसमें कौन-कौन सी क्रियाएं होती हैं, ये जानना बहुत ज़रूरी है। और इनको जानने के लिए आइए अब हम देखते हैं कि इनमें कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ या क्रियाओं को इंक्लूड किया जाता है या जोड़ा जाता है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहली जो क्रिया है जिसे हम प्रारंभिक क्रिया या प्रिलिमिनरी एक्टिविटी कहते हैं, उसके अंतर्गत ये कुछ क्रियाएं आती हैं। इन क्रियाओं को हम एक-एक करके समझते हैं कि इन क्रियाओं के अंतर्गत होता क्या है। सबसे पहले आप देख रहे हैं पंजीकृत कार्यालय। अब यहाँ पर क्या होता है, पंजीकृत कार्यालय, ये जो बच्चों होता है ये हर राज्य का अपना एक कार्यालय होता है जो हर राज्य में स्थित होता है कंपनी रजिस्ट्रेशन के लिए। यहाँ पे कंपनियाँ जो नई खुलना चाहती हैं या अपने आप को इस्टेब्लिश करना चाहती हैं, अपन हम कह सकते हैं, या अपना रजिस्ट्रेशन कराना चाहती हैं, इन कार्यालयों में जा कर के अपना रजिस्ट्रेशन कराती हैं। उन्हें इन कार्यालयों में जा कर के अपने रजिस्ट्रेशन कराने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने पड़ते हैं, है ना। उन डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करने के बाद किसको सबमिट करने पड़ेंगे, कंपनी के रजिस्ट्रार को सबमिट करेंगे, है ना। राज्य के कंपनी के रजिस्ट्रार को वो डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ेंगे। और जैसे ही वो जो एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स या ज़रूरी कागजात जो होते हैं वो कंपनी के रजिस्ट्रार के पास जमा करते हैं, कंपनी का रजिस्ट्रार क्या करता है कि उन डॉक्यूमेंट्स को चेक करता है और उसके लिए जो निर्धारित अमाउंट रहता है उसको एक्सेप्ट करता है, और इन केस सारी चीज़ें सही रहती हैं तो फिर कंपनी को रजिस्टर्ड करता है। तो ये जो कार्य होते हैं कंपनी के कार्यालय, पंजीकृत कार्यालय में होते हैं। तो पंजीकृत कार्यालय क्या है और उसका कार्य क्या है, वहाँ पे रजिस्ट्रार क्या कार्य करता है, आपको समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसका दूसरा कार्य क्या है। अब हमने देख लिया कि पंजीकृत कार्यालय, पंजीकृत कार्यालय में सबसे ज़रूरी बात हमने ये देखी कि कार्यालय होता क्या है। लेकिन इसमें एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ आती है कि हमें अपने कंपनी को किस स्टेट में या किस राज्य में इस्टेब्लिश करना है या उसकी स्थापना कहाँ करना है, ये ज़रूरी है। मान लीजिए कोई कंपनी जो है वो छत्तीसगढ़ में स्थापित हो रही है, तो छत्तीसगढ़ के राज्य के जो कार्यालय हैं, कंपनी कार्यालय, रजिस्ट्रार का जो कार्यालय है, पंजीकृत कार्यालय जिसे हम कहेंगे, उस कार्यालय में ही उस नई कंपनी का रजिस्ट्रेशन होगा या पंजीकरण होगा हम कह सकते हैं। पंजीकृत कार्यालय यहाँ पे इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि जो प्रवर्तक होते हैं, प्रोमोटर्स, उनको ये पता होना चाहिए कि जो कंपनी किस वो स्थापना करने जा रहे हैं वो किस राज्य में करने जा रहे हैं और उस राज्य का जो कंपनी, जो पंजीकृत कार्यालय है कंपनी का, वो कहाँ पाया जाता है। फिर हम दूसरे बिंदु के ऊपर आते हैं, वो कहता है कंपनी का नाम निश्चित करना। कंपनी का नाम निश्चित करना बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंपनी के नाम के आगे अगर प्राइवेट कंपनी है तो पीवीटी लिमिटेड लिखा रहता है और अगर सार्वजनिक कंपनी है तो लिमिटेड लिखा रहता है। दूसरी चीज़, कंपनी का नाम कैसा होना चाहिए? डिफरेंट होना चाहिए। मतलब कि पहले से ही क्या है, मार्केट में ऐसी कोई कंपनी का नाम नहीं होना चाहिए, कोई कंपनी उसी नाम को लेकर के अपना व्यवसाय कर रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे कंपनी का नाम जो होता है वो एकदम डिफरेंट होना चाहिए और ऐसा होना चाहिए कि जो गवर्नमेंट है इंडिया की, उसको उस नाम से किसी भी तरह का ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए, है ना। तो इस बेसिस पे कंपनी के जो नाम है उसको आइडेंटिफाई करेंगे और उसको डिसाइड किया जाएगा। फिर इसके बाद आता है उद्योग विकास एवं नियमन अधिनियम 1951 के अंतर्गत लाइसेंस प्राप्त करना। बच्चों, ये जो नियम है इसमें 1953 में कई संशोधन हुए हैं। इसमें ऐसे प्रार्थना पत्र को केंद्रीय सरकार के व्यापार एवं उद्योग मंत्रालय नई दिल्ली के सचिव के पास भेजना चाहिए। ये जो होता है उद्योग विकास एवं नियमन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अंतर्गत जो लाइसेंस इसी बेसिस पे प्राप्त होता है कि आप उस जो कार्य या व्यवसाय को करना चाह रहे हैं उसके लिए आपके पास प्रॉपर अंश है, साथ ही साथ आपने जितने भी प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए आपने अरेंज करके रखे हैं। और ये जो प्रार्थना पत्र है आपको केंद्रीय सरकार के व्यापार एवं उद्योग मंत्रालय, जैसे मैंने आपको बताया, नई दिल्ली में उनके सचिव के पास उनको भेजना पड़ता है। फिर बात आती है आवश्यक नियुक्तियां करना। अब यहाँ पे कंपनी में किन-किन लोगों की नियुक्ति आवश्यक हो जाती है, अभिगोपक की हो जाती है, साथ ही साथ बैंकर्स की, दलाल की, कानूनी सलाहकारों की, ऑडिटर्स की, इन सभी की, है ना, जो होती है आवश्यक नियुक्तियां करना पड़ती। तथा क्या होता है इसमें, इसके अलावा जो पार्षद सीमा नियमन होता है उस पर हस्ताक्षर करने वाले व्यक्तियों के नाम भी तय किए जाने होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका अगला स्टेप क्या है, प्रिलिमिनरी एक्टिविटी का या प्राथमिक क्रिया का।
उसका अगला स्टेप है प्रमुख प्रलेख तैयार करना, डॉक्यूमेंट्स। यहाँ पे प्रलेख मतलब डॉक्यूमेंट्स। अब कौन से प्रमुख प्रलेख तैयार होंगे? यहाँ पे दो प्रकार के प्रमुख प्रलेख तैयार होते हैं, मतलब एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स तैयार होते हैं। पहला है जिसे हम मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन कहते हैं और दूसरा है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन कहते हैं। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को हम हिंदी में कहते हैं पार्षद सीमा नियमन, है ना। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को हम हिंदी में कहते हैं पार्षद सीमा नियमन, तथा जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन है उसको हम कहते हैं पार्षद अंतर नियमन, है ना। ये दोनों जो डॉक्यूमेंट्स हैं, प्रमुख प्रलेख या इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हम कह सकते हैं, इनको तैयार किया जाता है। उसके बाद क्या होता है कि रजिस्ट्रार के पास प्रार्थना भेजना। अब ये होता है कि सारे जब डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर हो गए हैं तो उन सारे डॉक्यूमेंट्स की एक कॉपी क्या करते हैं, एक फ़ाइल में अटैच करते हैं सीक्वेंशियली, जो, जो पहले आनी चाहिए वो पहले आएगी, फिर उसके बाद, मतलब सीक्वेंस में होनी चाहिए, क्रमानुसार की बात कर रही हूँ मैं, क्रमानुसार अरेंज करते हैं और उसको क्या करते हैं, रजिस्ट्रार के पास एक एप्लीकेशन दे करके भेज देते हैं, है ना। अब क्या होता है कि जो रजिस्ट्रार होता है वो पूरा चेक करता है कि ये जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो सही हैं कि नहीं है। उसके बाद जब ये प्रलेख जाते हैं प्रार्थना पत्र के साथ, तो वहाँ पे क्या होता है, एक अमाउंट भी क्या होता है, एक निश्चित अमाउंट या कह सकते हैं हम राशि, है ना, जो कि तय होती है, उसको भी वहाँ पे जमा करना पड़ता है। किसके पास जमा करना पड़ता है, रजिस्ट्रार के पास। और उसके बाद रजिस्ट्रार चेक करता है कि ये जो अपने पास डॉक्यूमेंट्स आए हैं ये प्रॉपर है कि नहीं, कंप्लीट है कि नहीं, जो वैधानिक हैं कि नहीं, और सारी चीज़ों को तय करने के बाद, चेक करने के बाद ही वो यह निश्चित करता है कि ये जो कंपनी है उसका रजिस्ट्रेशन होगा कि नहीं। तो ये प्रिलिमिनरी एक्टिविटी हो गई, यानी प्राथमिक क्रियाएं हो गई। अब दूसरी बात आती है कि रजिस्ट्रार के पास प्रस्तुत किए जाने वाले प्रलेख, what are the documents those we have to present in front of registrar, है ना। रजिस्ट्रार के पास हम कौन से प्रलेख प्रस्तुत करेंगे, ये एक अलग टॉपिक है, इसे हम बहुत शॉर्ट में भी समझेंगे, ठीक है। तो इसमें कुछ बिंदु हैं, हम उसको बहुत कम में समझ लेते हैं, क्योंकि ये जो है अपना एक अलग टॉपिक बनता है जिस पे हम अलग तरीके से बहुत डिटेल में चर्चा करेंगे, इसलिए इस समय हम इसे छोटे रूप में देखते हैं। तो अगर हम पहले प्रलेख या पहले डॉक्यूमेंट की बात करते हैं तो जो पहला डॉक्यूमेंट होता है इसे हम कहते हैं पार्षद सीमा नियमन, जिसके बारे में मैंने आपको बताया, इसे इंग्लिश में हम कहते हैं मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। ये जो डॉक्यूमेंट होता है ये किसी भी कंपनी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है। इस डॉक्यूमेंट के बिना किसी भी तरह की कंपनी के बारे में या उसके रजिस्ट्रेशन के बारे में विचार ही नहीं किया जा सकता।
स्पेशली इसमें क्या होता है कि इस डॉक्यूमेंट में जो कंपनी है उनके उद्देश्यों को निर्धारित किया जाता है, उनके अधिकारों को निर्धारित किया जाता है, साथ ही साथ उनके अधिकारों को एक बाउंड्रीज में बांधा जाता है कि इस अधिकार तक ही आप ये क्रियाएँ कर सकते हैं, इसके बाद आप कुछ करते हैं तो वो कंपनी के लिए मान्य नहीं होगा। तो यहाँ पे पार्षद सीमा नियमन में क्या होता है कि रजिस्ट्रेशन के लिए क्या होता है, इस तरह के डॉक्यूमेंट को प्रिपेयर किया था जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा जो होता है वो पार्षद अंतर्नियमन होता है। ये डॉक्यूमेंट जो होता है, इन डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो कंपनी है उनके सारे नियमों को बनाया जाता है और उन नियमों को किस तरीके से क्रियान्वित किया जाएगा इस चीज़ों के बारे में उसमें चर्चा होती है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात, ये जो डॉक्यूमेंट होता है ये सार्वजनिक कंपनी के लिए आवश्यक नहीं होता है, ठीक है। अब बिना अंतर नियम के जब भी कोई सार्वजनिक कंपनी क्या करती है, अपने आप को रजिस्टर्ड करती है, तब वो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के साथ यानी पार्षद सीमा नियमन के साथ एक रिटर्न में लिख के देती है कि ये जो पूरे डॉक्यूमेंट्स हैं बिना अंतर नियम के रजिस्टर्ड किए जाएं, क्योंकि सार्वजनिक कंपनी के लिए ये आवश्यक नहीं होते हैं। आगे बढ़ते हैं, तीसरा प्रलेख देखते हैं। तीसरा प्रलेख कहता है कि रजिस्टर्ड कार्यालय की सूचना। अब रजिस्टर्ड कार्यालय में क्या होता है कि रजिस्ट्रेशन के बाद 30 दिन के अंदर ही इसकी सूचना दी जाती है। फिर आती है संचालकों की सूचना। इसमें संचालकों का नाम, पता, पेशा तथा अन्य विवरण दिया जाता है कि मतलब उनकी पूरी जानकारी है ना, कि संचालक, इस कंपनी के संचालक ओरिजिनली क्या करते हैं, इनका पेशा क्या है, नाम क्या है, ये कहाँ रहते हैं, अगर और कोई व्यवसाय चला रहे हैं तो वे और क्या करते हैं, तो सारी चीज़ें, इवन इनका अकाउंट डिटेल्स और जितना बैंक स्टेटमेंट है, बैंक से इनके क्या रिलेशनशिप है, सारी चीज़ें, सारे विवरण संचालकों की सूची में दिए जाते हैं। आगे हम बात करते हैं, आगे है संचालकों की लिखित सहमति। इसमें क्या होता है कि आ, हम सार्वजनिक कंपनियों की बात करें तो सार्वजनिक कंपनियों में इस तरह के डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है, क्योंकि वहाँ पर क्या होता है कि जितने भी हम कह सकते हैं संचालक मंडल के लोग हैं या संचालक मंडल में नियुक्त अधिकारी हैं, वो क्या करते हैं, अपनी लिखित में सहमति देते हैं कि हम जो कंपनी के इतने शेयर्स के लिए लायबल हैं, इसमें जो भी लॉस या प्रॉफिट होता है उसको हम बियर करेंगे, ठीक है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि ये जो डॉक्यूमेंट होता है निजी कंपनी के लिए आवश्यक नहीं होता है।
आगे बढ़ते हैं अगले डॉक्यूमेंट की तरफ या प्रलेख की तरफ। अगला प्रलेख कहता है कि योग्यता अंशों के संबंध में वचन। जैसे मैंने बताया कि संचालक मंडल इस चीज़ पर हस्ताक्षर करता है कि हम जो है इस कंपनी के संचालक मंडल में सहमत है, साथ ही साथ वो ये भी कहता है कि जो अंश हैं हम इनके लिए लायबल है, वही चीज़ इसमें भी कह रही हैं। और दोनों चीज़ में कॉमन ये है कि ये जो चीज़ें हैं, है ना, ये निजी कंपनी के लिए आवश्यक नहीं होती। और अगर हम इसके पहले वाले पॉइंट की चर्चा करें कि संचालकों की लिखित सहमति में, इसमें क्या होता है, जो सहमति के बाद उनके हस्ताक्षर भी लिए जाते हैं इम्पॉर्टेंट रूप से। फिर बात आती है दूसरे प्रलेख की, वो कहता है प्रबंध व्यवस्थापकों के साथ प्रारंभिक अनुबंध। प्रबंध व्यवस्थापक कौन है? संचालक, प्रबंध संचालक, मैनेजर, सचिव, कोषाध्यक्ष, ये जो हैं इनके द्वारा जो है प्रारंभिक अनुबंध किया जाता है। ये कंपनी रजिस्ट्रेशन के ऑफिस में फाइल करनी होती है। तो अब क्या होता है कि अगर हम इस पॉइंट को समझें तो जितने भी प्रबंध के व्यवस्थापक हैं या हम मैनेजमेंट के लोग कह सकते हैं, बहुत ही ईजी भाषा में हम समझ पाएंगे कि जितने भी मैनेजमेंट के लोग हैं वो क्या करते हैं या कंपनी क्या करती है, उनके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट बनाती है कि भाई आप हमारी कंपनी का क्या करेंगे, मैनेजमेंट संभालेंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया। और ये कैसे होगा, ओरल तो होगा नहीं है, ये रिटर्न फॉर्मेट में होगा। अब इनमें क्या होता है, जब ये अनुबंध रिटर्न फॉर्मेट में होता है तो उनमें उनके सिग्नेचर्स विद सील भी होंगे। तो इस फॉर्मेट को या इस डॉक्यूमेंट को क्या करना पड़ता है, कंपनी रजिस्ट्रेशन के ऑफिस में सबमिट करना पड़ता है, है ना। फिर आगे बढ़ेंगे वैधानिक घोषणा। अब वैधानिक घोषणा क्या होगी कि कंपनी के रजिस्ट्रेशन के समय एक वैधानिक घोषणा रजिस्ट्रार के पास भेजी जाती है कि रजिस्ट्री के लिए सभी वैधानिक आवश्यकताओं की पूर्ति की जा चुकी है। तो इस तरीके से ये कुछ इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स थे जो कि रजिस्ट्रार के पास प्रस्तुत किए जाते हैं। अब बात आती है निर्धारित शुल्क की भुगतान की बात आती है बच्चों। अब देखो क्या होता है कि मतलब हम इसे इंग्लिश में कह सकते हैं पेमेंट ऑफ प्रिस्क्राइब्ड फी। यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं, साथ ही साथ जो निर्धारित शुल्क होता है उसको जमा किया जाता है। अब ये कहाँ जमा होगा, भारत सरकार का जो अकाउंट आरबीआई में बना होता है वहाँ पर ये अमाउंट जमा कर दिया जाता है। साथ ही साथ हम मैं आपको बताना चाहूँगी जो भारतीय कंपनी अधिनियम की दसवीं सूची में इस शुल्क की दरें दी गई हैं कि मतलब कितनी दर पर इसको जमा करना पड़ेगा या किस, क्या दर रहेगी किस कंपनी के लिए, किस प्रकार के व्यापार के लिए कि उनको इतना amount at the time of registration क्या करते हैं, पूरे डॉक्यूमेंट्स के साथ जमा करना पड़ेगा।
अब क्या होता है कि जब ये पेमेंट भी आ गया, पूरा डॉक्यूमेंट भी आ गया, तो जैसे मैंने आपको बताया कि जो रजिस्ट्रार रहता है वो सेटिस्फाई होता है। कैसे सेटिस्फाई होगा? पूरे डॉक्यूमेंट्स को चेक करेगा, पूरे डॉक्यूमेंट्स सही है कि नहीं, उनमें कोई कमी तो नहीं, अगर कमी है तो फिर से उसको वेरीफाई कराएगा, फिर से चेक करेगा और उसके बाद क्या करेगा, जब वो पूरी तरीके से संतुष्ट या सेटिस्फाई हो जाएगा फिर वो क्या करता है, अधिनियम 2013 की धारा 9 के अनुसार रजिस्ट्रार जो है अपने रजिस्टर में उन कंपनी के जो डिटेल्स है उनको एंट्री कर देता है और साथ ही साथ एक समामेलन प्रमाण पत्र या रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र कंपनी को इशू करता है। इस रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र को इशू करने के साथ साथ वो एक चीज़ और क्या करता है कि एक कॉरपोरेट पहचान नंबर भी देता है, जिसे हम सी I N कहते हैं, और इसका फुल फॉर्म होता है कंपनी आइडेंटिटी नंबर। इस नंबर को देता है जिससे क्या होता है, कंपनी जो है इंडिविजुअली रजिस्टर हो गई, वो उसका एक अपना अस्तित्व हो जाता है। अब वह अगर एक निजी कंपनी है तो व्यापार करना शुरू कर सकती है। तो हमने देखा कि कौन-कौन से प्रलेख इम्पॉर्टेंट है, या हमने कह सकते हैं हमने देखा कि कौन-कौन सी क्रियाओं को किया जाता है अभी तक रजिस्ट्रेशन में। हमने क्या देखा, पहले प्रारंभिक क्रिया हुई, फिर इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स को जमा किया, फिर हमने देखा कि डॉक्यूमेंट्स के साथ-साथ हमने क्या किया कि निर्धारित शुल्क का भुगतान किया। अब हम देख रहे हैं इसी के अंतर्गत ही कि समामेलन का प्रभाव क्या है, मतलब रजिस्ट्रेशन से क्या इफेक्ट पड़ता है कंपनी की इमेज पर कुल मिलाकर के। तो अगर हम कंपनी की इमेज की बात करें तो जैसा ही कोई कंपनी रजिस्टर हो जाती है, वह कंपनी एक रजिस्टर्ड संस्था के रूप में, रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन या समामेलित संस्था के रूप में सामने आती है। दूसरी चीज़, न्यायालय में उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट को प्रेजेंट करके क्या कहता है, कंपनी को प्रमाणित कर दिया जाता है कि ये जो कंपनी है एक स्थायी अस्तित्व वाली कंपनी है, ठीक है। और एक रजिस्ट्रेशन के बाद क्या होता है, एक कंपनी जो है कानूनी रूप से कृत्रिम व्यक्ति की तरह कार्य करती है जिसका अपना एक सिग्नेचर सील होता है, ठीक है। और साथ ही साथ समामेलन प्राप्त करते ही एक निजी कंपनी व्यापार प्रारंभ कर सकती है। तो बच्चों इस तरीके से हमने देखा अभी तक कि रजिस्ट्रेशन में कौन-कौन से स्टेप्स इंक्लूड हैं। आइए रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस में हम एक और अंतिम भाग को देखते हैं और अपने रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं। समामेलन यानी रजिस्ट्रेशन हम देख रहे थे, उसकी प्रोसेस के अंतिम चरण को जानने से पहले आइए हम समामेलन प्रमाण पत्र के एक फॉर्मेट को देखते हैं जो कि रजिस्ट्रार यानी कंपनी रजिस्ट्रार द्वारा जो है वो कंपनी को दिया जाता है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये एक समामेलन प्रमाण पत्र का प्रारूप है।
आप जो स्क्रीन पर समामेलन के प्रमाण पत्र का नमूना देख रहे हैं, उसमें जैसे कि आप देख रहे हैं, आपके राइट हैंड साइड में संख्या दी हुई है, वहाँ पर रेफरेंस नंबर डलता है। उसके बाद उसमें आप देख रहे हैं कि टाइप्ड है कि मैं यह प्रमाणित करता हूँ कि डैश लिमिटेड आज के दिन कंपनी अधिनियम 2013 के अंतर्गत समामेलित हुई है और यह कंपनी सीमित दायित्व वाली कंपनी है। जो फर्स्ट ब्लैंक आप दिख रहे हैं, देख रहे हैं या पहला रिक्त आप देख रहे हैं लिमिटेड के पहले, वहां पर कंपनी का नाम आएगा। इसके बाद आप नीचे देखते हैं तो एक ब्लैंक और है, वहाँ मैं आज के बाद ब्लैंक होता है को मेरे हस्ताक्षर में दिया गया है। इस प्रोफार्मा के लेफ्ट हैंड साइड में आप देखते हैं तो कंपनी के रजिस्ट्रार की सील लगी होती है और उसके अपोजिट साइड में आप देखते हैं तो वहाँ पे हस्ताक्षर कंपनी रजिस्ट्रार। तो बच्चों ये जो आप देख रहे हैं वो है समामेलन के प्रमाण पत्र का नमूना।